ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है disaster. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा disaster मैनेजमेंट वाले चैप्टर का पहला टॉपिक, that is disaster. तो भाई disaster का मतलब क्या होता है? सबसे पहली चीज तो तुमको पता होना चाहिए कि disaster का मतलब क्या है और हजार्ड्स क्या है। तो disaster ना, फॉर एग्जांपल बचपन में नहीं टीचर बोला करते थे what a disaster you are, या मम्मा पापा बोलते थे तुम बहुत बड़ा disaster हो और कुछ नहीं हो। तो उनको बोलना कि नहीं, disaster मैं नहीं हूँ। Disaster की एक डेफिनेशन होती है जो कि डब्ल्यू एच ओ ने दी है, ये हमारे कोलिन ग्रांट भैया ने दी है, उसके हिसाब से disaster होता है। तो disaster क्या है? सबसे पहली चीज, एक ऐसी अकरेंस या ऐसा हादसा जिसमें इकोलॉजिकल डिसरप्शन होता है, मतलब जंगल वंगल तबाह हो जाते हैं, इकोलॉजी डिस्टर्ब हो जाती है। उसके अलावा ह्यूमन लाइफ का लॉस होता है, इंसानी जानें जाती हैं, और सबसे important deterioration in health services होता है। जितने भी हेल्थ सेक्टर है वहां पे वो सब बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो जाते हैं, उनकी ऐसी तैसी हो जाती है। और इस स्केल पे या इतने बड़े अमाउंट में जिससे कि बाहर से मदद बुलाई जा सके, that is actually में डेफिनेशन ऑफ disaster. तो disaster का मतलब क्या होता है? Disaster का मतलब होता है कि ऐसा हादसा जिसमें कि इकोलॉजिकल डिसरप्शन तो हो, भाई बिल्डिंग बिल्डिंग गिर जाए, पेड़ टूट जाए, रोड वोड तबाह हो जाए, फ्लड्स आ जाए, इकोलॉजिकल डिसरप्शन तो हो, साथ में इंसानी जानें भी जाए और आसपास जो हेल्थ सर्विसेज हैं उनका भी डिटोरिएशन हो जाए, उनकी भी ऐसी तैसी हो जाए, इतने बड़े स्केल पे कि जहां पे ये हादसा हुआ है उसके बाहर से हमको मदद बुलवाने की जरूरत पड़े। That is actually disaster. ये तो हो गया जो डब्ल्यू एच ओ या वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने डेफिनेशन दी है। उसके अलावा भी डेफिनेशन दी थी कोलिन ग्रांट ने। उन्होंने ये कहा था कि एक ऐसा कैटास्ट्रोफ या हादसा जिसमें कि इंजरीज एक साथ करीब तीस, एटलीस्ट तीस लोगों को एक साथ चोटें लगे जिनको कि इमरजेंसी ट्रीटमेंट की जरूरत पड़े। समझ गए? तो disaster की दूसरी डेफिनेशन ये कहती है कि ऐसा हादसा जिसमें एटलीस्ट तीस लोगों को एक साथ चोटें लगें और इमरजेंसी ट्रीटमेंट की जरूरत पड़े, उसको कहते हैं disaster. तो समझ गए? अगली बार अगर कोई आपसे बोले what a disaster you are, तो उसको डब्ल्यू एच ओ की डेफिनेशन या अपने कोलिन ग्रांट भैया की डेफिनेशन बता देना, तो वो शांत हो जाएगा।
अब disaster में एक और इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखनी है, इनफैक्ट एक फॉर्मूला याद रखना है, दैट इज disasterrisk क्या होती है। अब भाई disasterrisk जो है इट डिपेंड्स ऑन कौन सा हजार्ड हुआ है या कौन सा disaster हुआ है, पहली चीज, और उस disaster या हजार्ड की वल्नरेबिलिटी फैक्टर कितना है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो तब निकलती है आपकी disasterrisk. ठीक, तो disasterrisk का फॉर्मूला कि भाई एक disaster होने की कितनी रिस्क है या एट रिस्क कितनी है या चांसेस कितने हैं, वो डिपेंड करेगा कि कौन सा हजार्ड हुआ है और उसका वल्नरेबिलिटी फैक्टर कितना है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तब आएगी उस disaster की रिस्क। ठीक, अब ये वल्नरेबिलिटी फैक्टर बहुत सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है, कितनी वल्नरेबल पॉपुलेशन है, किस तरह का एनवायरनमेंट है, सब चीज़ों पे। तो एटलीस्ट फॉर्मूला याद रखना है क्योंकि उसमें एमसीक्यू पूछ लिया जाता है कि भाई disasterrisk क्या है, तो हजार्ड्स इनटू वल्नरेबिलिटी फैक्टर। ठीक है, उसके बाद आता है, अब ये शब्द आ गया हजार्ड, तो इसका मतलब भी समझाना चाहिए आपको। तो भाई हजार्ड का मतलब होता है एक ऐसा हादसा जिसमें पोटेंशियल हो डैमेज और डिसरप्शन कॉज करने का, उसको कहते हैं हजार्ड। ठीक है, ऐसा हादसा जिसमें कि डैमेज और डिसरप्शन करने की क्षमता हो, उसको कहते हैं हजार्ड। समझ गए? तो अगर कोई बोले you are such a hazard, तो बोलना कि मैं हजार्ड कैसे हो सकता हूँ, मुझमें डैमेज और डिसरप्शन करने की क्षमता थोड़ी है। हजार्ड तो उसको कहते हैं जिसमें डैमेज और डिसरप्शन करने की क्षमता हो। समझ गए? तो ये थी आपकी disaster की डेफिनेशन, disasterrisk का फॉर्मूला और हजार्ड क्या होता है। अब disaster को प्रिवेंट करने के लिए, disaster को रिड्यूस करने के लिए एक डे मनाया जाता है साल में, that is world disaster reduction day. तो इसकी डेट पता होनी चाहिए, ये हर साल के अक्टूबर महीने के दूसरे वेडनेसडे में मनाया जाता है। यानी कि अक्टूबर महीने का जो सेकेंड वेडनेसडे होता है उसमें वर्ल्ड disaster रिडक्शन डे मनाया जाता है। कैसे याद करोगे? तो डी फॉर disaster, तो disaster डे कब मनाओगे? डी फॉर disaster, तो disaster डे मनाएँगे हम दूसरा वेडनेसडे ऑफ दसवां महीना। तो डी फॉर दूसरा और एक और डी फॉर वेडनेसडे ऑफ एक और डी फॉर दसवां महीना। समझ गए? तो दूसरा वेडनेसडे ऑफ दसवां महीना। तो सब डी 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 से याद हो जाएगा। फिर से एक बार रिपीट करता हूँ कि वर्ल्ड disaster रिडक्शन डे या disaster डे कब मनाते हैं? तो disaster डे मनाते हैं दूसरा वेडनेसडे ऑफ दसवां महीना। ठीक है, तो सब डी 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 से याद रहेगा तुमको, समझ गए? तो that was disaster क्या होता है, डब्ल्यू एच ओ ने क्या डेफिनेशन दी, कोलिन ग्रांट ने क्या दी, disaster इसका फॉर्मूला, हजार्ड और वर्ल्ड disaster रिडक्शन डे। ठीक, तो ये तो हमने समझ लिया कि भाई disaster क्या होता है, हजार्ड क्या होता है, disaster रिडक्शन डे क्या होता है। अब अलग-अलग लेवल हैं disaster के, तो एटलीस्ट पता होने चाहिए। मुख्यतः चार लेवल होते हैं। तो चार लेवल में L zero, L one, L two और एल थ्री। तो एल ज़ीरो क्या होता है? एल ज़ीरो का मतलब ये है कि भैया कोई disaster नहीं है, नॉर्मल सिनेरियो है, पंगा कुछ नहीं हुआ है, चिल मारो। एल वन क्या होता है? एल वन का मतलब है disaster हुआ है, मैनेजेबल disaster है, डिस्ट्रिक्ट लेवल तक का है कि भाई एक शहर में एक disaster हुआ है, या जैसे एक शहर में अर्थक्वेक आया इस तरह का, तो disaster तो है लेकिन डिस्ट्रिक्ट लेवल का है। ठीक है, उसके अलावा फिर आता है कि भैया एल टू, एल टू में मैनेजेबल disaster होता है, ठीक है, लेकिन स्टेट लेवल का होता है। फॉर एग्जांपल कोई सुपर साइक्लोन आ गया, पूरे के पूरे स्टेट को या पूरे के पूरे प्रदेश को इफेक्ट कर रहा है वो, तो स्टेट लेवल का disaster है, मैनेजेबल disaster है मगर स्टेट लेवल का। उसके बाद इनफैक्ट एल थ्री क्या होता है? एल थ्री होता है मैनेजेबल disaster है मगर नेशनल लेवल का disaster है। तो ऐसा disaster जो पूरे नेशनल लेवल पे इफेक्ट करेगा, that is L three level का disaster. और उसके लिए हमको एन डी आर एफ की जरूरत होती है। एन डी आर एफ हम आगे चल के पढ़ेंगे कि भैया नेशनल disaster रिलीफ फोर्स होती है, वो क्या होती है, उसका लोगो क्या होता है, वो हम आगे आने वाले टॉपिक्स में देखेंगे। अभी समझने की जरूरत है disaster के level L zero, L one, L two और एल थ्री। एल ज़ीरो में disaster नहीं होता, नॉर्मल सिनेरियो, एल वन में डिस्ट्रिक्ट लेवल, एल टू में स्टेट लेवल और एल थ्री में नेशनल लेवल। कैसे याद करेंगे तो देखो ये है आपका एन, एन मतलब नेशनल लेवल, उसमें एक डंडी और खींच दो और उसको टेढ़ा कर दो तो हो जाएगा थ्री। तो एल थ्री जो है वो है आपका नेशनल लेवल का disaster. ठीक है, उसके बाद दूसरी चीज ये है आपका टू, तो टू को अगर उल्टा कर दो तो ये हो जाएगा एस, तो स्टेट लेवल का disaster है एल टू। समझ गए? तो बचा कौन सा वन, वन में एक डंडी लगा दो तो डी हो जाएगा, तो डिस्ट्रिक्ट लेवल का disaster is L one. तो समझ गए, L one, L two, L three अलग अलग लेवल के disaster होते हैं।
तो हमने समझ लिया disaster क्या होता है, हमने समझ लिया disaster के लेवल क्या होते हैं। अब हम समझेंगे disaster किस तरह के होते हैं। तो मुख्यतः दो ही तरह के होते हैं, एक होता है मैन मेड disaster, तो दूसरा कौन सा होगा नेचुरल disaster. पहले हम मैन मेड disaster की बात कर लें तो मैन मेड disaster जो होते हैं वो भी दो तरह के होते हैं। एक होता है सडन disaster, एकदम से हो जाए, और एक होता है इंसीडियस disaster, धीरे धीरे कुछ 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 होता रहता है जिसके बाद वो disaster अपना बड़ा सा रूप लेता है। तो सडन disaster और इंसीडियस disaster. सडन disaster के एग्जाम्पल में अगर हम इंडिया की बात करें तो भोपाल गैस ट्रेजेडी सभी को पता है, उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। यूनियन कार्बाइड का पेस्टिसाइड प्लांट था, वहाँ से मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस रिलीज हुई थी, कई लोगों की मृत्यु हुई थी उसमें। तो that was Bhopal gas tragedy, ये 1984 में हुई थी। यूनियन कार्बाइड की जो फैक्ट्री थी उसमें पेस्टिसाइड बनाया जाता था, उसमें मिथाइल आइसोसाइनेट नाम की गैस रिलीज हुई थी, रातों रात बहुत सारे लोगों की मृत्यु हुई थी। ठीक, second is Chernobyl, Chernobyl nuclear disaster. सभी ने शायद ये वेब सीरीज देखी होगी चर्नोबिल, आप चाहो तो देख सकते हो। चर्नोबिल न्यूक्लियर पावर स्टेशन जो था, वहां पे जो न्यूक्लियर रिएक्टर था उसमें ये हादसा हुआ था 1986 में। ठीक है, उसके बाद बहुत सारा रेडिएशन भी रिलीज हुआ था। तो रेडियो एक्टिव आइसोटोप में आयोडीन 131, सीजियम का 134 और 137 और स्ट्रॉन्शियम 90, ये तीन आइसोटोप के नाम याद रखना। तो तीन आयोडीन, सीजियम और स्ट्रॉन्शियम। ठीक है, तो ये तीन रेडियो एक्टिव सब्सटेंस, इनके नाम जरूर याद रखना और इनके नंबर, क्योंकि नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं। अब नंबर कैसे, देखो तुमको आयोडीन तो याद रह जाता है, सीजियम भी याद रह जाता है और स्ट्रॉन्शियम भी याद हो जाता है, मगर पंगा क्या होता है, इनके अंदर के नंबर याद नहीं होते हैं। तो एक्चुअली नंबर भी बहुत इजी है, थर्टीन तो तुमको याद रहेगा। थर्टीन जो होता है अनलकी नंबर होता है, तो उसी ने disaster कराया था, तो थर्टीन से याद रख सकते हो कि भैया ये तो अनलकी नंबर होता है तो उसने disaster कराया होगा। उसके आगे वाले नंबर क्या है, तो ये क्या है, आयोडीन का आई, ये आई रोमन नंबर में क्या डिनोट करता है, वन, तो थर्टीन तो हमारा अनलकी नंबर था, उसमें वन और जोड़ दो तो आयोडीन 131। ठीक है, उसके बाद आता है सीजियम। तो ये जो सीजियम है इसको आप टेढ़ा कर दो तो ऐसा हो जाएगा, बस एक लाइन और जोड़नी है तो क्या बन जाएगा, फोर। तो सीजियम हमारा थर्टीन अनलकी नंबर, उसमें फोर और जोड़ दो one thirty four, caesium one thirty four. और यही जो आपका सीजियम है, ये आपका सीजियम है, तो इसको उल्टा कर दो तो आपका सेवन हो जाएगा। तो थर्टीन आपका अनलकी नंबर, साथ में सेवन बन जाएगा वन थर्टी सेवन, तो सीजियम वन थर्टी फोर और वन थर्टी सेवन, ठीक है। ऐसे ही अगर हम बात करें स्ट्रॉन्शियम की, तो ये है आपका एस, तो इसमें बस एक डंडी जोड़ दो तो बन जाएगा आपका नाइन, तो स्ट्रॉन्शियम नाइन्टी, ठीक है। तो कैसे स्ट्रॉन्शियम को कैसे याद रखोगे, एस टी आर ओ, तो यहाँ से एस उठा लो, ये ओ का जीरो उठा लो, एस से बन गया नाइन, तो कितना हो जाएगा नाइन्टी, तो स्ट्रॉन्शियम नाइन्टी। ऐसे याद कर सकते हो कि भाई चेरनोबिल में जो हादसा हुआ था उसमें कौन-कौन से रेडियो एक्टिव सब्सटेंस रिलीज हुए थे, तो आयोडीन 131, सीजियम 134 और 137 और स्ट्रॉन्शियम 90, ठीक। तो ये थे आपके man made disaster. Man made disaster माने इंसानी गलतियों की वजह से हुए disaster are man made disaster. उन इंसानी गलतियों से हुए disaster में सडन भी हो सकता है, इंसीडियस भी हो सकता है। सडन में हमारे पास दो थे, भोपाल गैस ट्रेजेडी और चेरनोबिल। तो भोपाल गैस ट्रेजेडी तो जो था वो 1984 में, मिथाइल आइसोसाइनेट नाम याद रखना और यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री का नाम याद रखना। चेरनोबिल 1986 याद रखना और आयोडीन 131, सीजियम 134 एंड 137 एंड स्ट्रॉन्शियम 90, ये याद रखना, ठीक, क्योंकि इन पे सवाल आते हैं। अब आता है भाई आपका कि भोपाल गैस ट्रेजेडी में कौन सी गैस रिलीज हुई थी, तो ये है आपका बी फॉर भोपाल। तो इसको कैसे याद कर सकते हो, इस बी को तोड़ दो, ये एक और ऐसे टूट जाएगा, तो ये बन गया आपका, इसको टेढ़ा कर दो तो एम, और ये आ जाएगा आपका सीधा सीधा वन या आई, तो हो जाएगा मिथाइल आइसोसाइनेट। सिंपल, याद रहेगा। इस बी को तोड़ा आपने, ये जो थ्री टाइप का बना उसको टेढ़ा किया तो एम बन गया, ये तो आई अपने आप में दिख ही रहा है, तो मिथाइल आइसोसाइनेट, ऐसे भी याद कर सकते हो, ठीक। अब होता है दूसरे इंसीडियस disaster. इंसीडियस disaster मतलब धीरे धीरे कुछ ना कुछ होता रहा जिसकी वजह से आगे जाके उसने विकराल रूप ले लिया और एक disaster बन गया, जैसे कि ग्लोबल वार्मिंग। धीरे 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 ग्रीन हाउस इफेक्ट होता रहा, ग्लोबल वार्मिंग होती रही, ग्रीन हाउस गैसेस रिलीज होती रही, धीरे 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 और ग्लोबल वार्मिंग में रिजल्ट हुआ। ये अलग टॉपिक है, इसको हम एनवायरनमेंट वाले चैप्टर में अच्छे से इसका वीडियो भी बनाएंगे, तब डिस्कस करेंगे। वॉर, वॉर कोई एकदम से नहीं होता कि चलो भैया लड़ाई करते हैं, ऐसा नहीं होता। धीरे धीरे कुछ सर्कमस्टेंसेस होते हैं, धीरे धीरे कुछ ना कुछ होता है जिससे वॉर छिड़ता है। रिसर्च लैब में होने वाले एक्सीडेंट्स कोई इंसानी गलतियाँ होती हैं, धीरे धीरे कोई गैसेस या केमिकल्स रिलीज होते हैं, तब रिसर्च लैब या केमिकल प्लांट्स में डिजास्टर्स होते हैं। तो these are all insidious disasters. धीरे धीरे कुछ इंसानी गलतियों की वजह से ये मैन मेड इंसीडियस डिजास्टर्स होते हैं। ठीक, तो क्या हमने पढ़ लिया? हमने मैन मेड disaster देख लिया, उसमें हमने सडन डिजास्टर्स देख लिया, इंसीडियस disaster देख लिया, सडन में भोपाल गैस ट्रेजेडी और चेरनोबिल देख लिया। ठीक, अब आते हैं भाई नेचुरल डिजास्टर्स। तो नेचुरल disaster सबको पता है क्या होते हैं, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। हम बात करते हैं इंडिया में जो कॉमनली डिजास्टर्स मिलते हैं या मिले हैं उन पे एक नज़र मार लेते हैं। अब अगर हम अलग-अलग जगह देखें तो नॉर्दर्न एरिया में ज़्यादातर पहाड़ी एरिया है, माउंटेन रीजन्स है, तो वहाँ किस तरह के disaster हो सकते हैं? स्नो स्टॉर्म्स आ सकते हैं, लैंडस्लाइड्स हो सकती है, उसके अलावा भूकंप या अर्थक्वेक्स आ सकते हैं। ईस्ट की बात करें अगर हम इंडिया की, तो वहाँ पे ईस्ट में कोस्टल रीजन्स हैं, कोस्टल रीजन्स हैं तो वहाँ पे फ्लड्स आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, साइक्लोन आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। वहीं अगर हम वेस्टर्न एरिया की तरफ जाएं तो वेस्टर्न साइड में आप देखोगे कि डेजर्ट एरिया ज़्यादा है, डेजर्ट एरिया ज़्यादा है तो वहाँ पे सूखा पड़ सकता है, ड्राफ्ट आ सकता है, तो इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं। ठीक, तो उत्तर की तरफ पहाड़ी एरिया है, snow storms, landslides, earthquake. Coastal region है हमारा पूरब की तरफ, तो वहाँ पे फ्लड्स और साइक्लोन्स। पश्चिम की तरफ रेगिस्तान ज़्यादा है तो वहाँ पे ड्राफ्ट्स वगैरह आ सकते हैं। ऐसे ही अगर हम नज़र मारें कि भारत में आए हुए कुछ बड़े डिजास्टर्स की, बहुत सारे आए हैं, सबके नाम तो नहीं लिखे, कुछ के नाम लिखे हैं, जैसे कि उड़ीसा में सुपर साइक्लोन जो 99 में आया था, गुजरात में भुज में जो अर्थक्वेक आया था 2001 में अगस्त 26 जनवरी को आया था, सुनामी जो आई थी इंडियन ओशन में 2004 में, I guess शायद 25 दिसंबर के आसपास आई थी। उसके बाद जो अर्थक्वेक जम्मू कश्मीर में 2005 में, केदारनाथ में जो एकदम से क्लाउड बर्स्ट हुआ था, उसके बाद खूब सारी बाढ़ आई थी, उसके बाद कश्मीर में जो बाढ़ आई थी, ये सारे कुछ हैं, ऐसे बहुत सारे हैं, मगर कुछ के एग्जाम्पल्स हमने रखे हैं, जैसे उड़ीसा का साइक्लोन, भुज का भूकंप, उसके बाद केदारनाथ में जो क्लाउड बर्स्ट होने के बाद बाढ़ आई थी। तो ये कुछ के हैं, बहुत सारे हैं, सबके नाम नहीं लिखे हैं। एक चीज जो आपको याद रखनी है, ये जो नेचुरल डिजास्टर्स होते हैं ना, इसमें सबसे ज्यादा नुकसान जान और माल दोनों का, यानी कि सबसे ज्यादा मौतें और सबसे ज्यादा डैमेज किस तरह का disaster कराता है, तो वो होता है हाइड्रोलॉजिकल, यानी कि पानी वाला। पानी वाला कौन सा होता है? मुख्यतः फ्लड्स।
तो जो फ्लड्स होती हैं ना वो सबसे खतरनाक होती हैं भाई साहब। सबसे ज़्यादा मौतें, सबसे ज़्यादा डैमेज ये फ्लड्स ही कराती हैं। तो इस पे एमसीक्यू आता है आपको कि भाई सबसे ज़्यादा नेचुरल disaster में कौन सा खतरनाक है या सबसे ज़्यादा डेथ और डैमेज कौन सा नेचुरल disaster कराता है, तो फ्लड्स या हाइड्रोलॉजिकल disaster. ठीक है, हाइड्रो का मतलब ही पानी होता है, तो हाइड्रोलॉजिकल disaster या फ्लड्स, समझ गए। तो भाई नेचुरल disaster में इतनी चीज़ें तो पता होनी चाहिए। ठीक, तो हमने मैन मेड disaster भी देख लिया, नेचुरल disaster भी देख लिया। अब disaster तो हो गया, उसके बाद क्या-क्या चीज़ें होती हैं ये भी देख लेते हैं। तो postdisasterphase की अगर हम बात करें कि disaster कहीं पे disaster हो चुका है, उसके बाद कौन सी बीमारियाँ हैं जो disaster के बाद disaster इफेक्टेड एरिया में मुख्यतः पाई जाती हैं। तो पहली और सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे कॉमन है गैस्ट्रोएंटराइटिस, उसके बाद निमोनिया, एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस में pneumonia, leptospirosis, rickettsiosis, rabies, equine encephalitis, ये कुछ बीमारियाँ हैं जिनके नाम तो आपको याद रखने हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है गैस्ट्रोएंटराइटिस, क्योंकि मोस्ट कॉमनली ये। अब भाई देखो, हमने पढ़ा भी है मोस्ट कॉमन या मोस्ट खतरनाक सबसे ज़्यादा कौन सा है, तो भैया फ्लड्स वाला सबसे खतरनाक है। disaster कहीं भी होता है, चाहे वो साइक्लोन हो चाहे फ्लड्स आई हो, तो ना खूब सारा गंदा पानी वहाँ पे इकट्ठा हो जाता है। गंदा पानी आपने पिया या गंदा पानी पेट में गया, गैस्ट्रोएंटराइटिस होने के खूब सारे चांसेस हैं। तो ऐसे याद रख सकते हो कि गैस्ट्रोएंटराइटिस क्योंकि सबसे खतरनाक तो फ्लड्स ही था, तो गंदा पानी गया अंदर, गैस्ट्रोएंटराइटिस हुआ। उसके बाद पानी वाला ही हमने याद किया था कि हाइड्रोलॉजिकल वाला सबसे खतरनाक और फ्लड सबसे खतरनाक, तो गीले भी खूब सारा हो जाएँगे। अब गीले हो गए तो ठंड लग गई, तो बच्चों में क्या चांसेस होते हैं, निमोनिया, तो निमोनिया भी याद रख सकते हो। उसके बाद खूब सारा हमने पढ़ा भी था disaster की डेफिनेशन में कि भाई ऐसी कोई अकरेंस जिससे इकोलॉजिकल डिसरप्शन हो गया, पेड़ वेड़ गिर गए, जंगल अंगल साफ हो गए, पानी आनी भर गया, तो जानवरों से रिलेटेड बीमारियाँ भी बहुत सारी हो जाती हैं, जूनोटिक डिजीजेस, तो उसमें आप याद रखोगे लेप्टोस्पायरोसिस, रैट से रिलेटेड है ये। उसके बाद रिकेट्शियल डिजीज में रिकेट्शियोसिस भी याद रख सकते हो, रेबीज इंपॉर्टेंट है, उसको भी याद रखना है। तो ऐसे भी याद रख सकते हो आप कि भाई गंदे पानी से गैस्ट्रोएंटराइटिस, गीले होने से निमोनिया और जानवरों से लेप्टोस्पायरोसिस, रिकेट्शियोसिस, रेबीज, ऐसे भी याद रख सकते हो। ठीक है, आप पे निर्भर है आपको कैसे याद रखना है, मैं ऐसे याद रखता हूँ। ठीक है, और मोस्ट कॉमन तो याद रखना गैस्ट्रोएंटराइटिस, क्योंकि पानी है, गंदा पानी गया, गैस्ट्रोएंटराइटिस हुआ। ठीक, तो ऐसे याद रख सकते हो मोस्ट कॉमन डिजीज और मोस्ट कॉमनली गैस्ट्रोएंटराइटिस तो याद ही रखना।
फिर अब बीमारी, आपको पता है कि किसी जगह पे disaster हुआ है, किसी जगह पे हादसा हुआ है, तो वैक्सीन्स, डब्ल्यू एच ओ कौन सी वैक्सीन रिकमेंड करता है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात की जाए तो disaster अफेक्टेड एरिया जो है या पोस्ट disaster एरिया जो है वहाँ पे वो कौन सी वैक्सीन रिकमेंड करता है? तो याद रखना, जनरल पॉपुलेशन जो है, आम जनता, उसको कोई भी वैक्सीन डब्ल्यू एच ओ रिकमेंड नहीं करता कि भैया वहाँ पे disaster हुआ है, ये वैक्सीन जाके लगा दो वहाँ के लोगों को, वो वैक्सीन जाके लगा दो वहाँ के लोगों को। नहीं नहीं, डब्ल्यू एच ओ ऐसा कुछ भी नहीं कहता। हाँ, डब्ल्यू एच ओ कहता है कि जो हेल्थ वर्कर्स हैं वहाँ के, वो जो वहाँ पे पोस्ट disaster अफेक्टेड एरिया में काम कर रहे हैं, जो वहाँ पे हेल्प कर रहे हैं, रिहेबिलिटेशन में हेल्प कर रहे हैं, तो उनको कौन सी वैक्सीन लगनी चाहिए? तो उसको याद करने के लिए याद कर लो आप कि भैया टी सी टी डी, ठीक है। तो T for typhoid, C for cholera और टी डी तो टिप, टिटनेस और डिप्थीरिया होता ही है। तो हमने कैसे याद किया, टी सी टी डी, ठीक है। तो ऐसे आपको याद भी रहेगा, दोनों टी कैपिटल है, दोनों सी और डी छोटे रख दिए तो आपको सी और डी साथ में याद रहेगा, टी और टी साथ में याद रहेगा। T for typhoid, C for cholera और T for tetanus, D for diphtheria. ऐसे आप याद कर सकते हो। हेल्थ वर्कर्स को लगनी है, ये जरूर याद रखना, जनरल पॉपुलेशन को नहीं लगनी है, ठीक है। अब एक और तरीका है याद रखने का। हमने क्या कहा, हम हर चीज को ना पानी से याद कर रहे हैं इसमें, तो भाई गंदे पानी से कौन सी बीमारी होगी, टाइफॉइड, तो टाइफॉइड लगा दो। गंदे पानी से कौन सी बीमारी होगी, कॉलरा, तो कॉलरा लगा दो। उसके बाद टिटनेस, तो देखो यार इतना इतना सब कुछ फैला हुआ है, चोटें वोटें लगेंगी। उसके बाद इनफैक्ट वहाँ पे जंगल खाई हुई चीज़ें भी होंगी, उसके बाद चोटें भी लग सकती हैं, स्क्रैच लग सकते हैं, खून निकल सकता, टिटनेस तो लगवा देना, ठीक है। तो ऐसे भी याद रख सकते हो वहाँ के सिनारियो को इमेजिन करके, ठीक। तो ये हो गया आपका कि भाई डब्ल्यू एच ओ कौन सी रिकमेंड करता है, जनरल पॉपुलेशन में नहीं करता है, हेल्थ वर्कर में टी सी टी डी करता है, टाइफॉइड, कॉलरा, टिटनेस, डिप्थीरिया। समझ गए? तो ये हो गया आपका डब्ल्यू एच ओ जो वैक्सीन रिकमेंड करता है। उसके बाद भी कुछ पॉइंट हैं जो आपको याद रखने हैं। सबसे पहली चीज, सबसे ज्यादा प्रैक्टिकल और इफेक्टिव स्ट्रेटेजी क्या है जहां किसी जगह पे जाकर disaster हुआ है तो डिजीज को प्रिवेंट और कंट्रोल करने के लिए। हमने फिर वही कहा, भाई अगर disaster हुआ है तो खूब सारा गंदा पानी फैलेगा, खूब सारी उससे बीमारियां होंगी, तो आपको पानी को गंदा होने से रोकना है, खत्म। तो सेफ ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई करो वहां पे और डिस्पोजल ऑफ एक्सक्रीटा को तरीके से करो। ऐसी कहीं भी अगर गंदगी फैली तो फिर वही है, वाटर बॉडीज इफेक्ट होंगी, फिर वही गैस्ट्रोएंटराइटिस वगैरह ये सब कुछ होगा।
तो मोस्ट प्रैक्टिकल इफेक्टिव स्ट्रेटेजी क्या है? वहाँ पे साफ पानी सप्लाई करो और एक्सक्रीटा डिस्पोजल को बेहतर तरीके से करवाओ। अब अगर साफ पानी की बात हुई है तो एक सवाल आता है कि फॉरमोस्ट स्टेप, सबसे पहली स्टेप क्या होनी चाहिए किसी जगह पे डिजीज को प्रिवेंट और कंट्रोल करने के लिए अगर किसी जगह पे disaster हुआ है तो? अगर किसी जगह पे disaster हुआ है, अगर किसी जगह पे disaster हुआ है तो आपकी सबसे पहली स्टेप जो होनी चाहिए ना, वो होती है वहाँ का जो पानी है या वहाँ पे जो वाटर बॉडीज हैं उनको क्लोरिनेट कर दो। ठीक है, क्लोरिनेशन कर दो किसी जगह पे अगर disaster हुआ है तो वहाँ की वाटर बॉडीज को। ठीक है, क्लोरिनेशन मतलब डिसइंफेक्ट कर दो। अब क्लोरिनेशन जो हम करते हैं नॉर्मली, उसमें जो रेसिडुअल क्लोरीन छोड़ते हैं पानी में वो होता है 0.5 मिलीग्राम पर लीटर। मगर क्योंकि यहाँ पे disaster हुआ है, पानी भी ज़्यादा गंदा है और उसके बाद भी फिर से गंदे होने के चांसेस हैं, इसीलिए यहाँ पे जो हम रेसिडुअल क्लोरीन छोड़ते हैं ना वो होता है 0.7 मिलीग्राम पर लीटर। याद रखना कि यहाँ पे हमने 0.5 नहीं छोड़ा है, यहाँ पे हमने 0.7 छोड़ा है। समझ गए? तो disaster के बाद 0.7 मिलीग्राम छोड़ना है, यानी 0.5 से थोड़ा सा ज़्यादा। ठीक, तो 0.5 तो नॉर्मली होता है, प्लस दो है ना, वो डी से दो, दूसरा वेडनेसडे, वैसे ही यहाँ पे प्लस दो और कर दो, प्लस पॉइंट टू आपने कर दिया तो zero point seven milligram per litre आपको नॉर्मली छोड़ना है पोस्ट disaster के बाद वाटर बॉडीज के क्लोरिनेशन में। ठीक, तो हमने ये समझ लिया कि प्रिवेंशन के लिए हमको साफ पानी देना है, डिस्पोजल ऑफ एक्सक्रीटा कराना है, उसके बाद हमको क्लोरिनेशन कराना है वाटर बॉडीज का, क्लोरिनेशन में भी रेसिडुअल क्लोरीन हमको पॉइंट सेवन रखना है। ठीक, अब एक और चीज आपको याद रखनी है कि मोस्ट कॉमन माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी कौन सी होती है अगर कहीं पे कोई disaster हुआ है तो। तो उसका जवाब है विटामिन ए की डेफिशिएंसी सबसे ज्यादा देखी जाती है अगर किसी जगह पे disaster हुआ है तो। इसकी अलग-अलग वजह है, आपको जो याद रखनी है वाइवा के लिए वो ये कि जो disaster रिलीफ डाइट्स होती है ना, जो कहीं disaster हुआ है तो वहाँ खाने पीने का सामान वगैरह जो दिया जाता है उसमें ना विटामिन ए की थोड़ी कमी होती है, क्योंकि स्किम्ड मिल्क देते हैं, इस तरह की चीज़ें देते हैं, तो विटामिन ए वैसे ही कम होता है उसमें, तो इसलिए विटामिन ए की डेफिशिएंसी होती है अगर कहीं disaster हुआ है तो उस जगह पे ज़्यादातर देखी जाती है। दूसरी चीज़ कि वहाँ जो बच्चे होते हैं ना, अगर कोई वैक्सीन देनी है वहाँ के बच्चों को, क्योंकि भाई नॉर्मल नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल के तहत तो वैक्सीन लगती ही है, तो अगर वहाँ पे जो disaster इफेक्टेड एरिया है वहाँ के जो बच्चे हैं ना, उनको वैक्सीन मीजल्स की तो लगनी ही चाहिए।
ऐसा क्यों? क्योंकि मीजल्स जो है वो और ज़्यादा विटामिन ए स्टोर्स को ख़त्म कर देता है। और वैसे भी जो ऑलरेडी जो disaster रिलीफ डाइट्स है उनमें भी विटामिन ए है, तो वैसे भी विटामिन ए डेफिशिएंसी उस जगह पे मिल रही है और ज़्यादा depletion of vitamin A stores कर देगा। इसीलिए जो disaster इफेक्टेड एरिया है वहाँ पे अगर नॉर्मल नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल के तहत टीके नहीं लग पा रहे हैं तो भी आपको मीजल्स का तो लगवा ही देना है बच्चों को, क्योंकि विटामिन ए वैसे ही डेफिशिएंट है और डेफिशिएंसी करा देगा। ठीक, तो ये कुछ पॉइंट हैं पोस्ट disaster फेज में जो आपको याद रखने हैं कि भैया मुख्यतः कौन सी बीमारियां पाई जाती हैं, डब्ल्यू एच ओ कौन सी वैक्सीन लगाने को बोलता है disaster के बाद, कैसे आप डिजीज को कंट्रोल और प्रिवेंट कर सकते हो, सबसे पहले क्या करना चाहिए, कौन सी माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी पाई जाती है और बच्चों को अगर कोई सी वैक्सीन लगवानी ही है तो मीजल्स की। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो आपको disaster में पता होनी चाहिए अगर आपको disaster पे सवाल आता है। तो अगर बात करूं मैं सवाल की, तो थ्योरी एग्जाम में आपको शॉर्ट नोट आ सकता है कि भाई disaster को डिफाइन करो और टाइप्स ऑफ disaster बताओ, या फिर थ्योरी में आपको पोस्ट disasterphase पे भी सवाल आ सकता है। ठीक, अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो आपसे सीधा बोल दिया जाता है कि भैया डिफाइन करो disaster को, तो आपको डब्ल्यू एच ओ वाली डेफिनेशन तो आनी चाहिए। ठीक, सेकंड चीज आपसे पूछ लिया जाता है हजार्ड क्या होता है ये बताओ, और तीसरी चीज आपसे पूछ लिया जाता है वर्ल्ड disaster रिडक्शन डे कब होता है। ठीक, उसके बाद आपसे पूछ लिया जाता है भाई मैन मेड disaster कुछ बताओ कौन से हैं, तो दो के नाम तो एग्जामिनर भी आपसे यही दो एक्सपेक्ट करता है, भोपाल गैस ट्रेजेडी और चेरनोबिल, और इनके ईयर कौन से थे, कौन कहाँ पे हुआ था और क्या रिलीज हुआ था, ये नाम आपसे एक्सपेक्ट करता है एग्जामिनर की बनने चाहिए। ठीक, एक वाइवा के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दैट इज सबसे खतरनाक नेचुरल disaster कौन सा होता है, तो फ्लड्स या हाइड्रोलॉजिकल। फिर एक और वाइवा का क्वेश्चन कि भैया मोस्ट कॉमन बीमारी कौन सी होती है पोस्ट disasterphase में। एक और वाइवा का क्वेश्चन कि डब्ल्यू एच ओ एक्चुअली ना एग्जामिनर कैसा वाइवा में पूछता है, यार बताओ वहां पे तो disaster हो गया, तो डब्ल्यू एच ओ जो है वो जनरल पॉपुलेशन में कौन सी वैक्सीन लगाने को बोलता है। तो आप याद करोगे यार डब्ल्यू एच ओ तो T C T D sir ने पढ़ाया था, बोल देते हैं। नहीं दादा, सर ने जो पढ़ाया है ना वो ये है कि जनरल पॉपुलेशन को कोई नहीं लगनी, तो एग्जामिनर ने जाल डाला और आप फंस गए। तो फंसना नहीं है, जनरल पॉपुलेशन को कोई वैक्सीन नहीं लगेगी, हेल्थ वर्कर को टी सी टी डी लगेगी। ठीक है, उसके बाद एक और चीज जो वाइवा में पूछा जाता है कि भाई रेसिडुअल क्लोरीन का लेवल कितना होना चाहिए पोस्ट disasterphase में वाटर बॉडीज में, और मोस्ट कॉमन माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी कौन सी होती है, तो विटामिन ए। और कई बार पूछ लिया जाता है क्यों, तो ये जवाब दे सकते हो कि रिलीफ टाइप में विटामिन ए नहीं होता।
ठीक, तो ये तो हो गया वाइवा का सवाल। अगर मैं बात करूँ एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स और स्लाइड में, वो सभी एमसीक्यूज जो आ चुके हैं या फिर जो आ सकते हैं वो हैं। तो एक एमसीक्यू तो मुझे ये मिला था कि भाई हजार्ड क्या होता है, तो वही जो डैमेज और डिसरप्शन करने की क्षमता हो। एक एमसीक्यू आपको इस पे भी बन सकता है कि भाई वर्ल्ड disaster रिडक्शन डे कब होता है, इस पे भी एमसीक्यू बन सकता है। एक एमसीक्यू मेरे को मिला था कि भाई भोपाल गैस ट्रेजेडी में कौन सी गैस रिलीज हुई थी। एक एमसीक्यू मिला था कि भाई चेरनोबिल हादसा जो हुआ था उसमें क्या-क्या रिलीज हुआ था। उसके बाद इस पे तो एमसीक्यू बहुत बार पूछा जाता है भैया कि सबसे खतरनाक कौन सा है, तो हाइड्रोलॉजिकल या फ्लड्स। एमसीक्यू इस पे भी बहुत बार पूछा गया है कि postdisasterphase में कौन सी बीमारी सबसे ज्यादा पाई जाती है, और इनफैक्ट ये भी एमसीक्यू कि कौन-कौन सी बीमारियां ज्यादातर पाई जाती हैं। एक और एमसीक्यू जो कई बार पूछा जाता है कि डब्ल्यू एच ओ कौन सी रिकमेंड करता है जनरल पॉपुलेशन में और हेल्थ वर्कर में, तो जनरल पॉपुलेशन में कोई नहीं और हेल्थ वर्कर में टीसीटीडी। ठीक, और एक और एमसीक्यू बनता है कि कौन सी माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी होती है, और एक एमसीक्यू बनता है कि भाई postdisasterphase में बच्चों को अगर लगानी है वैक्सीन तो कौन सी लगाओगे, मीजल्स। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो disaster टॉपिक में आपको आनी ही चाहिए। Thank you.